आप एक प्रॉब्लम अपने Android स्क्रीन में कभी-कभी फेस करते हैं सद्टनली आपको देखने को मिलता है जब भी आप पाव बटन को अन करते हैं Instead of offing, मतलब off होने से पहले ही Google Assistant चालू हो जाता है तो साथ इस तरह का प्रॉब्लम अभी आप फेस करें या फेस करेंगे तो दोस्तो प्रॉब्लम का सेलूशन सिर्फ एक निट का होने वाले है रिकॉस्ट कारणों का वीडियो का आप अंतक देख लें तो आप जलिए सीधे मूव किया जाए सब्जेट के उपर तो प्रॉब्लम क्या है दोस्तो आपको अभी तक समझ में आ चुका होगा अब आपको सेटिंग शेक्शन में जाना होगा इस प्रॉब्लम का सेलूशन ढूनने के लिए तो दोस्तो यहां आपको एडिशनल सेटिंग ढूनना होगा टैप कीजिए यहां आपको button shortcut मिलेगा simply यहां अगर आप टैप करते हैं तो बहुत से options आपको यहां दिया जाएगा यहां आप देख सकते हैं दोस्तो नीचे मैं scroll करके आ चुका हूँ यहां आपको दिया है press and hold the power button for 0.5 seconds to turn on google तो इसको अगर आप इस तरह off कर देते हैं तो दोस्तो आपके power button के अंदर जो google assistant है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा यह अगर इस तरह enable रहता है दोस्तो तो आपको power button दबाने से कुछ google assistant इस तरह का enable होता हो मिलेगा दोस्तो इसको आप करने का तरीका ही दोस्तों मैंने आपको अभी तक समझाया तो यह दोस्तों पाव बटन गूगल एसिस्टन आप स्टॉप डिजवल करने का एक एजियस्ट और सम्पल सा तरीका खोब यह तरीका आपके लिए यूजफूल और हल्पल सा भीत हुआ होगा अगर है तो किसे सोचल प्लाटफॉर्म में जरूर इस वीडियो को शेयर कीज़ेगा चलिए बहुत होगा बगबग वीडियो को यह पर कंकूल करते हैं मिलते हैं नेक्स किस वीडियो में इसी तरह का इंफोर्मेशन लेके